Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि जल्दी ही चैनल पर आपके लिए एक नया कोर्स लाऊंगा, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल, तो उसका आज पार्ट वन है दोस्तों। देखिए, इस कोर्स के अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे कि कैसे कुमाऊं जनपद में जो ब्रिटिश लोग आए, उनका प्रशासन चला, क्या-क्या किसने महत्वपूर्ण कार्य किए, तो महत्वपूर्ण जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से की पॉइंट बनते हैं उनको लेकर आगे बढ़ेंगे इस कोर्स में। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण कोर्स होगा। देखिए, उत्तराखंड के जो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जो अभी परीक्षा हुई थी last time high court clerk की, वहाँ पर काफ़ी क्वेश्चन इसी पोर्शन से बने थे। ठीक है, तो इसको देखते हुए काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। साथ ही यूकेपीएससी यानी कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अंतर्गत आयोजित होने वाली परीक्षाओं के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण ये टॉपिक है दोस्तों। ठीक है, तो ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल के अंतर्गत देखेंगे कुमाऊं जिला बना, वहाँ पे जो कमिश्नर आए उनके क्या कार्य रहे, उनसे जुड़े महत्वपूर्ण कार्य, उनके टाइम पे जो महत्वपूर्ण आंदोलन हुए, उनके टाइम पे जो महत्वपूर्ण राजस्व भू राजस्व बंदोबस्त हुए, ये सभी या न्यायिक जो प्रणाली में सुधार हुआ, सभी महत्वपूर्ण पॉइंट्स पे चर्चा करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो बने रहिए और इस कोर्स का लाभ उठाइए। देखिए, चैनल आपके लिए बहुत प्रयासरत है दोस्तों कि आपको निःशुल्क इतनी सेवाएं यहाँ पे प्रदान की जा रही हैं। तो मैं इतना ही बोलना चाहूँगा कि चैनल को लाइक शेयर कर, करें या ना करें वो आपकी मर्जी है, लेकिन कम से कम अच्छे कोर्सेज का लाभ उठाकर अपने जीवन को साकार जरूर करें, अपने जीवन को सफल जरूर बनाएं। ओके, तो दोस्तों देखिए, ब्रिटिश प्रशासनिक व्यवस्था की शुरुआत हम करेंगे संगोली संधि से। ठीक है, ध्यान रखेंगे। देखिए, संगोली संधि हुई थी ब्रिटिशर्स और गोरखाओं के बीच में। ठीक है, तो संगोली संधि 2 दिसंबर 1815 को हुई थी। ध्यान रखेंगे, 2 दिसंबर 1815 को हुई थी। लेकिन नेपाल जो किंगडम था उसने इस संधि का बहिष्कार किया। उन्होंने बोला कि हम इस संधि को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ठीक है, इसके फलस्वरूप क्या हुआ, ब्रिटिशर्स ने बिहार के चंपारण क्षेत्र में जो सीमावर्ती क्षेत्र था नेपाल का, वहाँ से भी चढ़ाई कर दी, यहाँ से भी डराना धमकाना शुरू कर दिया नेपाल नरेश को कि हम अब आपके राज्य पर चढ़ाई करेंगे। इससे क्या हुआ, नेपाल नरेश काफ़ी डर गए, उन्हें लगा अब हमारा राज्य भी जो हमारे पास है वो भी चला जाएगा। ठीक है, इससे अच्छा तो यह है कि भागते हुए कि बोलते हैं ना वही भागते भूत की लंगोटी ही भली, तो इससे अच्छा ये है कि यार जो गया गया, जो बचा वो तो रह जाए। तो इसलिए उन्होंने 4 मार्च 1816 को इस संधि पर फाइनली हस्ताक्षर किए थे। यानी कि संदो, जो संगोली संधि थी कब हुई थी, 1815 में हुई थी। संगोली संधि की पुष्टि नेपाल राज्य ने कब की थी, अगर क्वेश्चन बनता है तो तब आप करेंगे 4 मार्च 1816। ठीक है दोस्तों, तो लेकिन ध्यान रखेंगे जब 1815 में नेपाल जो गोरखा शासक थे वो नेपाल को वापस हुए और काली नदी को क्या किया गया, विभाजन रेखा माना गया। ठीक है, उसी समय क्या हुआ कि कुमाऊं जनपद का गठन हो गया दोस्तों। किसका गठन हो गया, कुमाऊं जनपद का। थोड़ा यहाँ पे समझिएगा, ना कि कुमाऊं कमिश्नरी का, यहाँ पे केवल कुमाऊं जनपद का गठन हो रहा है। ठीक है, आप थोड़ा इसको समझिए दोस्तों। जब कुमाऊं जनपद का गठन हुआ था 1815 में, तो उस समय कुमाऊं जनपद फर्रुखाबाद कमिश्नरी के अंतर्गत आता था। कुमाऊं कमिश्नरी पृथक रूप से नहीं बनी थी यहाँ पर, ध्यान रखेंगे, केवल कुमाऊं जनपद बना था। इसके साथ साथ एक तहसील थी इसकी, गढ़वाल तहसील। कुमाऊं जनपद बना था, साथ ही गढ़वाल तहसील बनी थी, ठीक है। कुमाऊं कमिश्नरी अभी बाद में आएगी, वो जब हम आगे बढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा, या जब हम उत्तराखंड का पूरा प्रशासनिक इतिहास लेकर जब मैं आपके लिए आऊँगा उस समय जानेंगे आपकी कैसे कैसे यहाँ पे विकास हुआ था। तो क्या हुआ, 1815 में जब कुमाऊं जनपद का गठन हुआ दोस्तों, तो यहाँ पर पहला कमिश्नर आया कौन, एडवर्ड गार्डनर, ठीक है। और देखिए जो कि कुमाऊं जनपद था, यहाँ पे कमिश्नर क्यों भेजा गया, क्योंकि कुमाऊं जनपद में दोस्तों जो यहाँ का प्राकृतिक महत्व था, भौगोलिक विषमताओं को देखते हुए ब्रिटिशर्स को लगा कि काफ़ी पर्वतीय जनता है, भोली भाली है, तो इसको नॉन रेगुलेटिंग टेरिटरी में शामिल किया गया दोस्तों। किसमें, नॉन रेगुलेटिंग टेरिटरी, ठीक है। यानी कि उस समय जो ब्रिटिशर्स के रूल या नियम कानून अन्य प्रांतों में लागू होते थे, उन कानूनों से इस कुमाऊं जनपद को मुक्त रखा गया, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण है। 3 मई 1815 को पहला कुमाऊं कमिश्नर कहाँ पे आता है, कुमाऊं जनपद में आता है। कुमाऊं जनपद जिसका उसमें वर्तमान जो मुख्य उस, उसमें जो तत्कालीन मुख्यालय था वो कहाँ पे था, अल्मोड़ा जनपद में था, ठीक है। अभी नैनीताल जनपद नहीं बना है, अभी कुमाऊं कमिश्नरी गठित नहीं हुई है। और कुमाऊं जनपद उसमें किसका हिस्सा था, फर्रुखाबाद, वर्तमान जो यूपी में है फर्रुखाबाद, फर्रुखाबाद कमिश्नरी के अंतर्गत आता था। पहला कमिश्नर यहाँ पे पहुंचता है दोस्तों, और इस पूरे क्षेत्र को नॉन रेगुलेटिंग टेरिटरी में डाल दिया जाता है, ठीक है। जिसका मतलब मैं आपको बता चुका हूँ, गैर विनियमित क्षेत्र हिंदी में, और इंग्लिश में बोले तो नॉन रेगुलेशन टेरिटरी, ठीक है। क्योंकि आपको पता है ब्रिटिश कुमाऊं का जो, जो भू राजनीतिक महत्व था उसमें बहुत महत्वपूर्ण था वो, ठीक है, जियो पॉलिटिकल हम बोल सकते हैं इसको। अब ई गार्डनर यहाँ पे आते हैं दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे शुरू हो जाते हैं ब्रिटिश प्रशासनिक व्यवस्था, ठीक है। यहीं से अब शुभारंभ होता है दोस्तों। तो ई गार्डनर कौन था, ई गार्डनर पहला यहाँ पे कमिश्नर था। बहुत बार क्वेश्चन बनता है कि जब कुमाऊं जनपद बना था पहला कमिश्नर कौन था, तो फर्स्ट कमिश्नर कौन था, ई गार्डनर, जिसका पूरा नाम था एडवर्ड गार्डनर, ठीक है, ध्यान रखेंगे। देखिए जो अन्य मैं आपको बता चुका हूँ, जो हमारा कुमाऊं जनपद था वो non regulating non regulation territory में शामिल था, जबकि अन्य जो उस समय जनपद थे, ज़्यादातर जनपदों में क्या होता था, रेगुलेटिंग एक्ट जो उस समय ब्रिटिशर्स के थे वो लगते थे, ठीक है। और वहाँ पर गवर्नर होता था या लेफ्टिनेंट गवर्नर होता था, मुख्य प्रशासक। लेकिन जो नॉन रेगुलेटिंग एरियाज होते थे यहाँ पर प्रशासक कौन होता था, कमिश्नर होता था। कमिश्नर को क्या कहा जाता था, आयुक्त हिंदी में, ठीक है। तो पहला आयुक्त बन के आया था ई गार्डनर, और इसी का एक असिस्टेंट दे दिया था उसमें ब्रिटिशर्स ने इनको, जिसका नाम था विलियम ट्रेल, ठीक है। गार्डनर आया और इसके साथ इसका असिस्टेंट आया, ठीक है, विलियम ट्रेल, असिस्टेंट कमिश्नर बोल सकते हैं। ट्रेल को भेज दिया भैया गढ़वाल तहसील में, और आयुक्त तो आकर बैठ गया ई गार्डनर कहाँ पे, अल्मोड़ा जिले में, ठीक है। और देखिए अलग अलग बुक्स में अलग डाटा है, जहाँ बद्रीदत्त पांडे जी बोलते हैं अपनी बुक कुमाऊं का इतिहास में कि ट्रे जो ई गार्डनर थे उन्होंने छः माह तक कुमाऊं जनपद के कमिश्नर के रूप में कार्य किया। जबकि मैं बात करूँ जो हमारे दूसरे राइटर हैं डॉक्टर अजय सिंह रावत, उत्तराखंड का समग्र राजनीतिक इतिहास जिन्होंने लिखा है, वो बताते हैं कि नौ माह तक यहाँ पे बैठे रहे अपनी सीट पर कौन, ई गार्डनर, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर यहाँ पे जो उपयुक्त आंकड़े लगते हैं वो हमें बद्रीदत्त पांडे जी वाले लगते हैं छः माह तक, क्योंकि देखिए 1815 के अंत या 1816 के प्रारंभ में ही विलियम ट्रेल कुमाऊं का कमिश्नर बन गया था दोस्तों, ठीक है। अब देखिए छः माह तक ही क्यों यहाँ पे बैठा ई गार्डनर, इसका भी रीज़न था दोस्तों। ई गार्डनर अपने समय का एक महत्वपूर्ण कूटनीतिज्ञ था, ठीक है। कूटनीति बहुत अच्छे से आती थी उसको, और जो राजनीतिक जो फॉरेन पॉलिसीज थी या फॉरेन रिलेशंस थे उसमें बहुत ही निपुण था वो। इसको देखते हुए ब्रिटिशर्स ने, यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी थी ना उस समय, ईस्ट इंडिया कंपनी ने उसको काठमांडू कोर्ट में ईस्ट इंडिया कंपनी का पॉलिटिकल एजेंट नियुक्त कर दिया। तो भाई गार्डनर साहब तो झोला झिमटी पकड़ी और निकल लिए काठमांडू, ठीक है। यहाँ पर पद खाली हो जाता है 1816 के आरंभ में कुमाऊं कमिश्नर का, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए क्या क्या था, क्या बोला मैंने फर्स्ट में, 1815 में किस जिले का गठन हुआ, कुमाऊं जनपद का गठन हुआ, कुमाऊं कमिश्नरी का गठन नहीं हुआ अभी, ठीक है। कितने जिले थे जब कुमाऊं जनपद बना, तो केवल एक जिला था, साथ में इसकी एक तहसील थी, गढ़वाल तहसील थी, उसमें गढ़वाल भी जिला नहीं बना था, और इसके साथ साथ एक हमारा रियासत था जो कि टिहरी रियासत था, सुदर्शन शाह को दे दिया गया था, ठीक है। तो ये ब्रिटिशकालीन प्रशासनिक व्यवस्था बनी। इससे ज़्यादा ई गार्डनर के टाइम पे ऐसा कोई महत्वपूर्ण कार्य नहीं हुआ था। हालांकि हाँ, 1815 में ई गार्डनर के समय एक महत्वपूर्ण पॉइंट आप नोट कर सकते हैं कि ई गार्डनर को ये राइट दिए गए थे कि वो पुलिस और रेवेन्यू के महकमे में आदमियों की भर्ती कर सकते हैं, ठीक है। पुलिस और रेवेन्यू के महकमे जो विभाग था वहाँ पे नए लोगों की भर्ती कर सकते हैं। और साथ ही एक लड़के बेचने की प्रथा भी प्रचलित थी उसमें, उसको भी बंद करवाया था 1815 में ई गार्डनर ने। इसके अलावा देखिए काम क्या करते, छः माह में कितना यहाँ के लोगों को जाने का, यहाँ की कंडीशन को जाने का आदमी, उससे पहले तो उसका ट्रांसफ़र आ गया और काठमांडू कोर्ट में वो ईस्ट इंडिया कंपनी के पॉलिटिकल एजेंट बन गए। इसके बाद आते हैं कुमाऊं जनपद के दूसरे कमिश्नर या कि या वास्तविक कमिश्नर मैं बोल सकता हूँ, ठीक है। देखिए कुमाऊं के दूसरे कमिश्नर बनकर आए कमिश्नर विलियम ट्रेल, ठीक है। इनको बद्रीदत्त पांडे जी ने भी अपनी कुमाऊं के इतिहास पुस्तक में बोला है वास्तविक प्रशासक, ठीक है। और हालांकि देखा भी जाए, अगर राजनीतिक महत्व से देखा जाए या सामरिक महत्व से देखा जाए तो कमिश्नर ट्रेल ही कुमाऊं जनपद के वास्तविक पहले कमिश्नर मान सकते हैं आप। इनका कार्यकाल रहा दोस्तों 1816 से 1835 तक, ठीक है। आ, सबसे पहला जो पॉइंट इनके इनके लिए मैंने दिया है दोस्तों वो है कि 1870 में रेगुलेशन 10 एक्ट पारित हुआ। यहाँ पे कमिश्नर विलियम ट्रेल के टाइम पे 1817 में रेगुलेशन 10 एक्ट पारित हुआ। इसके अंतर्गत क्या होता था, देखिए रेगुलेशन 10 क्या था, ठीक है। तो रेगुलेशन 10 के अंतर्गत कुमाऊं के अफसरों को यहाँ पर जितने भी मामले होते थे उनके सुनवाई के लिए एक अलग कमिश्नर रखने की प्रस्ताव को लाया गया था इसमें, ठीक है। लेकिन कुछ यहाँ पे मुकदमे थे जैसे खून, डकैती, अन्य जो मुकदमे थे इनको छोड़कर बाकी अन्य मुकदमों के लिए यहाँ पर अलग कमिश्नर रखने की आज्ञा प्रदान हुई थी रेगुलेशन 10 के आधार पर। लेकिन क्या हुआ कि कुमाऊं क्षेत्र में ऐसे कोई भी मुकदमे नहीं आए, क्योंकि आपको पता है कुमाऊं की जनता भोली वाली थी, तो यहाँ पे गुंडागर्दी, डकैती, खून वगैरह की घटनाएं ना के बराबर होती थी उस टाइम पे, ठीक है। अब ये ये पॉइंट देखिए समझने से ज़्यादा याद करना ज़रूरी है। क्वेश्चन बन सकता है कि किस कमिश्नर के टाइम पर रेगुलेशन टेन नामक एक्ट आया था, ठीक है, तो ये था विलियम ट्रेल। अब देखिए सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ से क्वेश्चन बन के आया था, अल्मोड़ा जेल हाल के ही पेपर में आया था उत्तराखंड हाईकोर्ट वाले में। सबसे पहले अल्मोड़ा जेल की स्थापना हुई थी विलियम ट्रेल के टाइम पे 1816 में। कब हुई थी? 1816 में। इसके बाद 1821 में पौड़ी में भी जेल की स्थापना की गई और उसमें भी कौन था शासक? विलियम ट्रेल था, ठीक है। और इसके साथ साथ देखिए 1820 में कोर्ट फी स्टाम्प जारी करने वाला पहला कमिश्नर भी था विलियम ट्रेल, ठीक है, ध्यान रखेंगे। 1820 में क्या हुआ दोस्तों, जो मिस्टर ट्रेल थे इन्होंने कोर्ट के फीस स्टाम्प जारी किए, क्योंकि उसमें कुमाऊं क्षेत्र में कोई वकील नहीं था। अगर आदमी खुद हाजिर मुकदमे में नहीं आता था तो वो एजेंट को भेज सकता था और उसको फी पे, पे करनी होती थी, ठीक है। तो कोर्ट की फी स्टाम्प वगैरह की शुरुआत भी हुई थी विलियम ट्रेल के टाइम पे, ठीक है। इसीलिए बद्रीदत्त पांडे जी ने विलियम ट्रेल को कुमाऊं का वास्तविक पहला प्रशासक या कुमाऊं के असली प्रथम शासक किसको बोला है? विलियम ट्रेल को। और विलियम ट्रेल किसका असिस्टेंट था? कमिश्नर गार्डनर का, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और इसके बाद देखिए अन्य जो महत्वपूर्ण कार्य हैं इसके, अल्मोड़ा श्रीनगर के मध्य पहली बार डाक व्यवस्था शुरू करने वाला कमिश्नर भी विलियम ट्रेल था। ये क्वेश्चन भी डायरेक्टली पूछा गया था अभी आपके हाई कोर्ट क्लर्क स्टैंड वाले एग्जाम में एक दिसंबर में कि अल्मोड़ा श्रीनगर के मध्य डाक व्यवस्था किसके टाइम पे या किसने शुरू की थी, ठीक है। या क्वेश्चन ऐसे बना था I think कि विलियम ट्रेल के द्वारा सबसे पहले या ब्रिटिश काल में सबसे पहले जो डाक व्यवस्था थी किन दो प्लेसेस के बीच में हुई थी, तो ये अल्मोड़ा श्रीनगर के मध्य हुई थी, ठीक है। इसके अलावा देखिए विलियम ट्रेल ने 1824 में दोस्तों सरकारी खजाने के नियंत्रण के लिए डबल लॉक व्यवस्था का सिस्टम शुरू किया, ठीक है। तो देखिए उसमें सरकारी जो खजाना होता था आपको पता ही है बहुत महत्वपूर्ण था वो खजाना, इसके लिए 1824 में आई डबल लॉक व्यवस्था। इसके अंतर्गत क्या होता था दोस्तों, जो उसमें सरकारी खजाना था तो खजाने की एक जो चाबी होती थी वो कलेक्टर के पास रहती थी और दूसरी जो चाबी होती थी वो ट्रेजरर के पास रहती थी, जो कि जमा करता होगा वहाँ पे पैसा, ट्रेजरर बोलते हैं ना उसको, कोषाध्यक्ष बोलते हैं जिसको। एक चाबी कोषाध्यक्ष के पास और दूसरी कलेक्टर के पास रहती थी, इसलिए इसको डबल लॉक व्यवस्था कहा गया। उससे पहले केवल ट्रेजरर ये काम करता था, लेकिन कलेक्टर को भी यहाँ पे एक चाबी रखने को दी गई, ठीक है दोस्तों। और देखिए सबसे महत्वपूर्ण कार्य जो ट्रेल का है दोस्तों, न्यायोचित व आदर्श भू बंदोबस्त इसी के टाइम पे हुआ था। आपको पता है सबसे पहला ब्रिटिश कालीन भू बंदोबस्त किसके टाइम पे हुआ? ई गार्डनर के टाइम पे हुआ, ठीक है। लेकिन देखिए जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, केवल कुमाऊं जनपद का गठन हुआ था 1815 में, ना कि कुमाऊं कमिश्नरी का। कुमाऊं कमिश्नरी बाद में बनती है और जब कुमाऊं जिला बनता है वो किसके अधीन होता है? कमिश्नरी और फर्रुखाबाद।
ठीक है, कमिश्नरी ऑफ फर्रुखाबाद। तो वहाँ का जो कमिश्नर होगा उस समय तत्कालीन, उस कमिश्नर के द्वारा बोला गया था ई गार्डनर को कि आपके वहाँ पे टोटल जो मालगुजारी है कितनी आ रही है, कितना रेवेन्यू आपका कलेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो इस प्रश्न का उत्तर वही कमिश्नर दे सकता था जिसने यहाँ पे भू बंदोबस्त किया हो या एक्चुअल मापन किया हो भूमियों का। उसी के आधार पे तो रेवेन्यू की बात हो सकती थी ना, क्योंकि उस समय आय का एकमात्र स्रोत था भूमि कर, जो रेवेन्यू आता था, ठीक है। इसलिए गार्डनर ने पहला भू बंदोबस्त किया, लेकिन उतना अच्छे ढंग से नहीं हुआ। 1823 में जो 80 साल बंदोबस्त हुआ दोस्तों, इसको सर्वाधिक न्यायोचित व आदर्श भू बंदोबस्त माना जाता है दोस्तों, क्योंकि इसमें क्या किया, जो ट्रेल थे दोस्तों, विलियम ट्रेल ने स्थानीय परंपराओं का प्रयोग किया और कुमाऊं को 26 परगनों में विभक्त किया था, ठीक है। और संवत 1880 में ये भूमि बंदोबस्त आया था दोस्तों, ठीक है, इसलिए इसको 80 साल भू बंदोबस्त भी कहा जाता है, ठीक है। ये मान के चले कि यह राजस्व बंदोबस्त इतना उसमें व्यापक और विस्तृत था दोस्तों कि लोग इसको भूल ही नहीं पाए, इसलिए इसको 80 साल बंदोबस्त बोला गया। और इस बंदोबस्त ने ग्रामीणों को पहली बार ये बताया कि उनके अंतर्गत उनके पास कितनी भूमि है, ठीक है, और अपनी गांव की सीमाएं उनकी कितनी हैं, और इन सीमाओं के अंतर्गत उनका कितने चीज़ों पर अधिकार है, यानी कि भूमि, वन, पानी, तालाब, नदियाँ, जो भी प्राकृतिक संसाधन थे, गांव वाले जान पाए इस भूमि बंदोबस्त के बाद कि हमारा कितना एरिया है। इसलिए बहुत मशहूर हुआ ये भूमि बंदोबस्त और इसको 80 साल भूमि बंदोबस्त के नाम से जाना जाता है, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो 80 साल भूमि बंदोबस्त किसके टाइम पे हुआ? विलियम ट्रेल के टाइम पे। कब हुआ? 1823 में। 80 साल क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसमें संवत 1880 चल रहा था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लेकिन पहला पूछा जाता है तो किसके टाइम पे? ई गार्डनर के टाइम पे। इसके बाद देखिए 1826 में, देखिए दोस्तों ये बहुत कम बुक्स में दिया गया, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, ठीक है। देखिए अभी जब हम उत्तराखंड का प्रशासनिक इतिहास पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम सभी चीज़ें जान पाएंगे, यहाँ पे थोड़ा आपको याद रखने की आवश्यकता है। 1826 में देहरादून, क्योंकि देहरादून पहले में कौन से मंडल में शामिल था? ये सहारनपुर, जो सहारनपुर कमिश्नरी थी वहाँ पे शामिल था, ठीक है। मंडल का अर्थ क्या होता है? मंडल, मंडल का मतलब होता है कमिश्नरी, ठीक है। सहार सहारनपुर जो कमिश्नरी थी उसमें शामिल था देहरादून। लेकिन उसके बाद 1826 में क्या हुआ, देहरादून और चंडी को कुमाऊं जनपद में ही शामिल किया गया। जो ये कुमाऊं जनपद था अल्मोड़ा से लगा हुआ पूरा गढ़वाल लेते हुए, इसी कुमाऊं जनपद में 1826 में देहरादून को शामिल किया गया। लेकिन यहाँ पे जो कमिश्नर था उसने यहाँ पे साहब बोला, यार मेरे लिए एक ज़िला यहाँ पे संभालना बहुत मुश्किल काम हो रहा है, आप इन एरियाज़ को भी यहाँ पे क्यों शामिल कर रहे हैं। तो ये शिकायत ऊपर तक गई। इसके फलस्वरूप क्या हुआ कि 1 मई 1829 को फिर से देहरादून को पृथक कर दिया गया और इसको फिर से सहारनपुर कमिश्नरी में शामिल कर दिया गया, ठीक है दोस्तों। तो कमिश्नरी मंडल को ही बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि देखिए वर्तमान में भी तो उत्तराखंड में दो कमिश्नरी हैं, गढ़वाल कमिश्नरी एंड कुमाऊं कमिश्नरी, गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल, ठीक है, ये हम पढ़ेंगे बाद में, ठीक है।
और फिर इसके बाद देखिए 1831 में देखिए आपको मैंने अभी हाल में ही एआरओ के लिए लीगल हिस्ट्री पढ़ाई थी दोस्तों, वहाँ पे हमने बात की थी सदर अदालत क्या थे, निज़ामत अदालत क्या थे, ठीक है, कोल्ट्री कोर्ट क्या थे, ठीक है, ये सभी हमने पढ़ा था ना, एडमिरल्टी कोर्ट क्या थी। तो यहाँ पर जो निज़ामत कोर्ट हुई थी इलाहाबाद में, जो निज़ामत कोर्ट थी, इसके अंतर्गत लाया गया 1831 में कुमाऊं जनपद को, ठीक है। यानी कि 1831 में कुमाऊं जनपद का जो न्यायाधिकार क्षेत्र हुआ वो इलाहाबाद निज़ामत कोर्ट के अधीन आ गया, जुडिशियल एरिया, ठीक है, समझ पा रहे होंगे, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है। तो क्वेश्चन यहाँ से भी निकल कर आ सकता है कि किस कमिश्नर के टाइम पर 1831 में कुमाऊं जनपद इलाहाबाद की निज़ामत कोर्ट के अधीन हो गया था, तो ये था विलियम ट्रेल, ठीक है। इसके बाद देखिए उन्नीस सौ तीस, माफ़ कीजिए अठारह सौ तीस के आसपास बरेली को भी, यहाँ पे बरेली में भी कुछ टाइम के लिए रहे विलियम ट्रेल, और फाइनली 1 दिसंबर 1835 को मिस्टर ट्रेल क्या हो गए, सेवानिवृत्त हो गए, यानी कि रिटायर हो गई है, ठीक है। लेकिन जो इनके महत्वपूर्ण कार्य रहे, इन्हीं कार्यों की वजह से काफ़ी फेमस भी हुए। इनके नाम पर आज भी आपको पता है एक ट्रेल पास भी है, ठीक है। कई बार क्वेश्चन भी बनता है कि किस कमिश्नर के नाम पर उत्तराखंड में एक दर्रा है, तो ये विलियम ट्रेल के नाम पे ही है ट्रेल पास, ठीक है। अब देखिए दोस्तों आज ये पार्ट वन था, यहाँ पे बस इतना ही डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ की पॉइंट दिया मैंने, ठीक है। हर वीडियो के अंत में थोड़े की पॉइंट मैं रखूंगा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो। बाकी आप नोट कीजिएगा, जैसा भी मैं बता रहा हूँ मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आपको अच्छे से समझा पाऊँ सरल भाषा में, इसलिए मैं जटिल शब्दों का भी उपयोग नहीं करता वीडियोज़ में, ठीक है। तो पहला की पॉइंट है दोस्तों, पहला ब्रिटिशकालीन भू बंदोबस्त ई गार्डनर ने किया था। जैसा कि मैं आपको बताऊँ, बता चुका हूँ कि पहला कुमाऊं जनपद का जो पहला कमिश्नर बनकर आया वो कौन आया था, एडवर्ड गार्डनर बन के आया था। उसी के टाइम पे कुमाऊं जिले का पहला भू बंदोबस्त किया गया 1815 में, ठीक है। लेकिन गढ़वाल का पहला भू बंदोबस्त आता है तो गढ़वाल का पहला ब्रिटिशकालीन भू बंदोबस्त ट्रेल ने किया था, क्योंकि कुमाऊं जिले में यहाँ पे कमिश्नर कौन था, एडवर्ड गार्डनर था, जबकि उसका सहायक यानी कि असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ गढ़वाल कौन था उस समय पे, या डिप्टी कमिश्नर कौन था, विलियम ट्रेल था। तो गढ़वाल में 1815 में ट्रेल ने किया, 1815 में कुमाऊं में ई गार्डनर ने किया। दोनों महत्वपूर्ण पॉइंट है, अच्छे से याद रखें। ट्रेल ने कुमाऊं को 26 परगनों में विभाजित किया था 1823 में। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि ट्रेल द्वारा स्थानीय परंपराओं का प्रयोग करते हुए कुमाऊं को 26 परगनों में विभक्त किया गया था संवत 1880 में, यानी कि 1823 में, ठीक है। जो भू बंदोबस्त किया था इसने, उसी टाइम की बात हो रही है। क्वेश्चन बनेगा अगर कि किस कमिश्नर ने कुमाऊं को, कुमाऊं जनपद को 26 परगनों में विभाजित किया, तो ये कौन था, विलियम ट्रेल था। बनारस और कुमाऊं एक चर्चित पुस्तक आई थी मिस्टर कैनेडी की, तो मैंने यहाँ पे दे दिया, क्वेश्चन बन सकता है बनारस व कुमाऊं किसकी पुस्तक है, तो ये मिस्टर कैनेडी की पुस्तक है, ठीक है। तो इस पुस्तक में देखिए ये क्यों थोड़ा यहाँ पे इस पुस्तक का मैंने जिक्र किया, इसके पीछे भी एक कहानी है छोटी सी जो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों। देखिए, जब विलियम ट्रेल कुमाऊं कमिश्नर था, ठीक है, तो उसके टाइम पे देखिए जो हर्षदेव जोशी जी थे यहाँ पे, पंडित हर्ष हर्षदेव जोशी, इन्होंने ट्रेल साहब को बोला था कि यार कि यहाँ पे जो भी गौवध होता है, ठीक है, गौ हत्या होती है, इस पर आप पाबंदी लगाइए, ठीक है। लेकिन ट्रेल ने हर्षदेव जोशी की इस बात को नहीं माना, ठीक है। गोवध पर कोई भी कानून नहीं बनाया गया, गौ हत्याएं यहाँ पे होती रहीं, ठीक है, हिंदुओं से कोई मतलब नहीं था। और ट्रेल पे जब ज़्यादा प्रेशर किया हर्षदेव जोशी जी ने कि हिंदू के जो धर्म है, हमारा धर्म है, हमारे धर्म के हिसाब से ये क्या है, पाप है, तो ट्रेल ने उनको बोला था सिंपली कि आप अगर आपको लगता है कि यहाँ पे गौवध हो रहा है तो आप क्या करिए, कुमाऊँ छोड़िए और बनारस को निकल लीजिए, वहाँ रहिए, वहाँ हिंदू लोग रहते हैं बनारस में, ठीक है। तो इसलिए क्या हुआ, आ, ये बात बहुत ज़्यादा चर्चित हो गई और इसी बात का जिक्र किया है मिस्टर कैनेडी ने भी अपनी पुस्तक बनारस व कुमाऊं में, ठीक है। तो अब अल्मोड़ा छोड़कर तो जा नहीं सकते थे पंडित जोशी जी, ठीक है, और जो अन्य लोग जो भी विरोध करते वो चुप हो गए इस बात पे। या तो आप कुमाऊं छोड़कर जाइए, बनारस चले जाइए, या तो हम यहाँ पे गोवध करते रहेंगे, ऐसे ट्रेल का कथन था, ठीक है। और इसीलिए काफ़ी जगह ट्रेल की काफ़ी यहाँ पे कंट्रोवर्सी भी हुई, काफ़ी यहाँ पे लोग विरोध भी किया। इसी से जुड़ा हुआ एक शब्द ये भी है, ट्रेल गर्दी, जो मैंने लिखा है नीचे, ठीक है। ट्रेल गर्दी क्या थी अब दोस्तों, तो ट्रेल गर्दी ये थी दोस्तों कि आपको पता है 1815 में क्या हुआ, संगोली संधि हुई। संगोली संधि के अंतर्गत कुमाऊं का और गढ़वाल का आधा क्षेत्र ब्रिटिशर्स के पास आ गया। और फाइनली जो ऑफिशियल घोषणा के अनुसार क्या हुआ, 1820 में सुदर्शन शाह को आधा गढ़वाल राज्य सौंप दिया गया। ऑफिशियल डॉक्यूमेंट तब आया था। वैसे तो 1815 में ही वो अपनी राजधानी ले गए थे टिहरी, ठीक है, सुदर्शन शाह, लेकिन 1820 में जब ऑफिशियल डॉक्यूमेंट आया तो कुमाऊं के लोगों ने इसका घोर विरोध किया। उन्होंने बोला गढ़वाल के राजा को तो उनका राज्य लौटा दिया, तो हमारे कुमाऊं को भी हमें लौटा दीजिए, हम यहाँ पे शासन करेंगे, आप यहाँ से भागिए, ऐसी बातें होने लगी। इसी को बोला गया ट्रेल गर्दी, ठीक है, ध्यान रखेंगे ट्रेल गर्दी। तो इस बात का जब ज़्यादा प्रभाव होने लगा तो ऊपर से ब्रिटिशर्स ने अपने एक सदस्य को इसकी जांच हेतु भेजा था, ठीक है, कि वास्तविक रूप में लोग क्या मांग करें, आप जांच करके आइए। तो मिस्टर ग्लेन नामक व्यक्ति आए थे ट्रेल गर्दी की जांच करने के लिए, या उसमें लोगों की जो प्रतिक्रिया थी उसकी जांच करने के लिए, लेकिन इसका कोई भी रिजल्ट नहीं निकला था, क्योंकि यार कौन आदमी था जो अपना पाया हुआ राज्य वापस करता यहाँ के लोगों को, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने भी उस समय काफ़ी ज़्यादा पैसा वेस्ट किया था। उस समय युद्ध हुआ था जो गोरखा ब्रिटिशर्स युद्ध, ठीक है, और उसी की आवाज़ में तो उन्होंने आधा गढ़वाल भी अपने पास रख लिया था, पूरा राज्य नहीं दिया सुदर्शन शाह को, क्योंकि सुदर्शन शाह युद्ध का पूरा ब्याई नहीं चुका पाए थे, ठीक है। तो ट्रेल गर्दी आपको याद होगा। लेकिन देखिए कहीं पे कंट्रोवर्सी हुई है ट्रेल की, तो कहीं पे इनकी काफ़ी तारीफ भी हुई है।
ईसाइयों ने भी काफ़ी विरोध किया था ट्रेल का, क्योंकि ट्रेल उत्तराखंड के जो प्रमुख उस समय चार धाम थे या अन्य मंदिर थे, वहाँ के रास्ते या सड़क मार्गों का बहुत ज़्यादा उद्धार किया था ट्रेल ने, ठीक है। इस वजह से जो ईसाई मिशनरीज थे वो ट्रेल को ट्रोल करते थे कि आप हिंदुत्व पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और हमें कोई वरीयता नहीं दे रहे हैं। तो ईसाइयों ने घोर विरोध किया था इस कमिश्नर का, ठीक है। पॉइंट बन सकता है कि किस कमिश्नर का ईसाई धर्म के लोगों ने काफ़ी विरोध किया था, तो ये विलियम ट्रेल ही था, ठीक है। लेकिन गौवध पे इसने यहाँ पे प्रतिबंध नहीं लगाया था, ये एक इसका वीक पॉइंट रहा जिसके कारण कुमाऊं जनपद के लोगों की नज़रों में ये गड़ा रहा, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट है दोस्तों, 1833 में ट्रेल द्वारा अल्मोड़ा में पहला देसी चिकित्सक नियुक्त किया गया, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो अठारह सौ तैंतीस, 1833 में पहला नेटिव डॉक्टर आया अल्मोड़ा में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और देखिए विलियम ट्रेल न्यायी कमिश्नर थे, ये किसका कथन है, ठीक है। लास्ट में देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, विलियम ट्रेल न्यायी कमिश्नर थे, मतलब न्याय करने वाले कमिश्नर थे, ये बोला था इतिहासकार एटकिंसन ने, ठीक है। लेकिन बहुत जगह पे इस, इस वाक्य की भी कंट्रोवर्सी होती है। जनता नहीं मानती थी विलियम ट्रेल को उस समय कि वो न्यायी थे। जनता, अल्मोड़ा की जनता और बद्रीदत्त पांडे जी ने भी इस बात को अनुचित ठहराया है। वो बोलते हैं कि जनता के मायनों में उस समय विलियम ट्रेल जो थे वो एक क्रूर शासक थे, वो किसी की भी बात नहीं सुनते थे। उनके टाइम पे भी सेम रोलेट एक्ट की तरह ही एक फेमस स्लोगन बन गया था, नो अपील नो दलील, सीधे ही मतलब उस समय कार्रवाई हो जाने वाला आ, एक माहौल जैसा बन गया था, ठीक है। ना वकील ना अपील ना दलील, ऐसे टाइप पे सरसरी तौर पे फैसले होते थे, ऐसी बात बोली जाती थी उसमें, ठीक है। तो इस तरह की बातें हैं, लेकिन जो ऑफिशियल बात है वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे इसमें, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आज हमने देखा कि कुमाऊं कमिश्नरी, माफ़ कीजिएगा, हम यहाँ पे देखा कि ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल, इसका पहला भाग देखा हमने। अभी कुमाऊं कमिश्नरी का गठन नहीं हुआ है, आई थिंक नेक्स्ट पार्ट में कुमाऊं कमिश्नरी का गठन होगा दोस्तों, क्योंकि कुमाऊं कमिश्नरी स्वतंत्र कमिश्नरी बनी थी अठारह सौ उनतालीस में, ठीक है। तो प्रशासनिक इतिहास हम पढ़ेंगे जब तो अच्छे से जानेंगे, और साथ ही ये कोशिश मेरी रहेगी कि आपको अच्छे से समझा कर ले जाऊं, आपको कनेक्ट करते हुए ले जाऊं। बीच बीच में जो भी इनके साथ उस समय की जो छोटी सी घटनाएं थी या रोचक कथाएं इनसे जुड़ी हुई थी उनको भी मैं यहाँ पे बताऊं, ताकि आपको भी जो चैप्टर है वो बोरिंग ना लगे, सीख भी पाए और याद भी रहे लंबे समय तक, ठीक है। अगर हम मज़े से पढ़ाई करते हैं तो बहुत अच्छा बेनिफिट होता है, हमारा दिमाग तो खुश होता है, साथ ही एक अंदर से आंतरिक ऊर्जा का भी आभास होता है। तो गाइज़ कैसा लगा आज का ये टॉपिक, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, कुछ आपका फीडबैक हो तो वो भी दे सकते हैं। मैं आपको जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट पार्ट में। अपना ध्यान रखें, अच्छे से स्टडी करें। Thank you for watching guys. जय हिंद, जय उत्तराखंड।